हिंद। continuity एंड differentiability के चौथे लेक्चर के माध्यम से आज हम लोग continuity के कुछ प्रॉब्लम को बनाएंगे। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि पिछले वीडियो के माध्यम से भी हम लोगों ने continuity के तीन प्रॉब्लम को बनाया था और continuity को किस तरह से चेक करते हैं इसका भी तरीका हमने बताया था, और उसमें यह भी आपको बता दिया गया था कि continuity जो चेक किया जाता है किसी खास पॉइंट के लिए, उस पॉइंट का left hand limit, right hand limit और उस पॉइंट पर उस फंक्शन का वैल्यू अगर तीनों बराबर हो जाता है तो हम समझते हैं कि फंक्शन जो है उस खास पॉइंट पर जो है कंटिन्यू है। तो आपके ही बुक RS Aggarwal से अब हम लोग आगे के कुछ प्रॉब्लम को बनाएंगे। तीन प्रॉब्लम हम लोग बना चुके हैं पहले एक्सरसाइज से, continuity एंड differentiability के पहले एक्सरसाइज से। उसके बाद कोई आगे के क्वेश्चन को हम लोग कॉपी पे सॉल्व करने जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह सारा समझ में आएगा। तो आइए बच्चों, हम लोग देखते हैं continuity और differentiability के कुछ प्रॉब्लम को अपनी नोटबुक पर और बुक को सामने में रखते हुए।
तो इस R S Aggarwal book के डिफरेंशियल कैलकुलस में जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि हम लोग continuity और differentiability पढ़ रहे हैं, और continuity एंड differentiability में जब आप पहला एक्सरसाइज को निकाल के देखते हैं, ये आपका पहला एक्सरसाइज कुछ इस तरह से दिख रहा है भाई। आप अपने बुक को निकाल लें और उसमें ये सारे प्रॉब्लम देखिए, निश्चित रूप से दिया होगा आपके RS Aggarwal बुक में। और पिछले वीडियो के माध्यम से हम लोग question number one two three को सॉल्व कर चुके थे, और इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर यह दोनों लगभग एक ही तरह का प्रॉब्लम है। इसके बाद बारी आती है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स का। तो फाइव और सिक्स में भी आपका लगभग उसी तरह का प्रॉब्लम है। ये जो फंक्शन आप देख रहे हैं sine three x by x का, इसका लिमिट निकालना बहुत ही आसान है। आप लोग लिमिट में बहुत सारे इस तरह का प्रॉब्लम बना चुके होंगे। तो अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो सिक्स में जैसा कि देख सकते हैं one minus cos x by x square when x not equal to zero है, और इसी एफ एक्स का वैल्यू जो है यह वन है जब x equal to zero, कहता है कि is discontinuous at x equal to zero. तो डिसकंटिन्यूअस हमको दिखाना है। इसमें दो फंक्शन है आपका, एक फंक्शन यह देख रहे हैं ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन है और दूसरा जो है आपका कांस्टेंट फंक्शन है, है ना। कांस्टेंट फंक्शन के बारे में आपको हमने शुरू के वीडियो में ही बता दिया है। तो आइए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो यह जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो यह क्वेश्चन नंबर सिक्स में यह एफ एक्स इक्वल टू दिया गया है one minus cos x by x का स्क्वायर और when x not equal to zero, और इसका वैल्यू वन है जब यह आपका x equal to zero. अब इसको डिसकंटिन्यूअस है ना, at x equal to zero ये दिखाना है आपको। तो इसको हम लोग किस तरह से दिखाएंगे, तो यह जो फंक्शन है आपका, जब हम इसके सॉल्यूशन के लिए जब हम यहाँ पर रखते हैं x equal to zero, exact zero ले लेते हैं, तो f zero का जो वैल्यू है यह आपका वन हो जाता है। क्योंकि इसमें जो फंक्शन हम लोग यूज कर रहे हैं f x equal to one और एग्जैक्टली x जो है आपका जीरो के बराबर है, x का वैल्यू जीरो भी रख दिया जाए तो इसका वैल्यू हमको वन प्राप्त होता है। इसके बाद हम लोग चलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट में। तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए क्या है कि x का जो वैल्यू होगा आपका, x का वैल्यू जीरो माइनस एच हो जाएगा, यानी कि जीरो के लेफ्ट साइड में। तो इस स्थिति में देखा जाए कि यही एक फंक्शन ऐसा है जो कि आपका जीरो पर नहीं है डिफाइन और उसके बाद जीरो के पहले और जीरो के बाद डिफाइन है। तो यहाँ x not equal to zero कहने का मतलब कि यह फंक्शन जीरो के पहले यानी कि जीरो माइनस एच पर और यही फंक्शन जीरो के बाद यानी कि जीरो प्लस एच पर भी डिफाइन है। तो इस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ जो हम लोग फंक्शन लेंगे तो one minus cos x by x square को यूज करेंगे। अब क्या करते हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट में लिखना है एफ जीरो माइनस एच को, यानी कि इसे हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, limit x tends to zero minus, इस तरह से लिखिए, ये एफ एक्स। अब क्या किए कि अगर हम h में इसको कन्वर्ट करते हैं h tends to zero में, तो यह कन्वर्ट होके यह आपका एफ जीरो माइनस एच मिलता है। और ये कन्वर्सन किस तरह से होता है इस पर ध्यान देना है, क्योंकि x equal to zero minus h लेते हैं हम लोग, तो x का वैल्यू जीरो माइनस एच ले लिया, तो यह तभी संभव है जबकि h tends to zero होगा। कहने का मतलब कि जीरो में वेरी स्मॉल इंक्रीमेंट, कहने का मतलब अंतर, डिफरेंस, तो जीरो में बहुत छोटा सा डिफरेंस, यानी कि यह डिफरेंस जो है आपका निगेटिव में लिया गया है। तो यह छोटा सा डिफरेंस को हम लोग h tends to zero के रूप में व्यक्त करते हैं, तो इसलिए हम इसी चीज़ को इतना लिख सकते हैं। अब यहाँ पर क्या हो गया, limit h tends to zero लिखिए, एफ जीरो माइनस एच इस फंक्शन में आप x के जगह पर जीरो माइनस एच रख दीजिए, यानी कि माइनस एच रख दीजिए, है ना। तो क्या हो जाता है, one minus cos minus h by minus h का होल स्क्वायर, और इसमें क्या है कि cos minus theta जो होता है आपका, cos theta ही होता है, इसमें कोई फर्क पड़ता नहीं है।
तो इसलिए हम लोग limit h tends to zero लिखेंगे और वन माइनस कॉस एच लिख देंगे। अब बाय क्या हो जाएगा आपका h का स्क्वायर हो जाएगा। अब ध्यान देना है लिमिट, अब इसका लिमिटिंग वैल्यू निकालना है, चूंकि यह जीरो बाय जीरो के फॉर्म में है तो जीरो बाय जीरो के फॉर्म में है तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म में है। इसको डिटर्मिनेट फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए याद कीजिए वन माइनस कॉस एच को हम लोग लिख सकते हैं two sine square h by two लिख सकते हैं और यह एच स्क्वायर हो गया। अब इसको जो है limit h tends to zero sine h by two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और नीचे में भी एच बाई टू का होल स्क्वायर लिखने से क्या हुआ कि आपका यह एच स्क्वायर तो आ गया, लेकिन एक्स्ट्रा में टू का स्क्वायर आ गया और टू का स्क्वायर को माइनस करने के लिए टू का स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये टू ऑलरेडी आपका है। तो अब याद कीजिए आप इसको हम लोग वन लिख सकते हैं, क्योंकि limit x tends to zero और साइन एक्स बाय एक्स रहे तो इसको हम लोग वन लिखते हैं। जैसा कि हमने शुरू में भी बताया था आपको कि लिमिट के सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए इसमें। तो इसलिए अब यहाँ पर यह वैल्यू हो गया आपका, लिमिटिंग वैल्यू रखते हैं तो टू बाय टू का स्क्वायर यानी कि वन बाय टू आपको यह मिल जाता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं आर राइट हैंड लिमिट के लिए, जिसको एफ जीरो प्लस एच लिख सकते हैं और इसी को आप चाहें तो एक्स टेंस टू जीरो का प्लस लिख सकते हैं, ये एफ एक्स लिख सकते हैं, फिर इसी को एच टेंस टू जीरो लिखते हैं तो यह हो जाता है जीरो प्लस एच, यानी कि अब यह जो जीरो प्लस एच है इस फंक्शन में आपको वैल्यू रख देना है, क्योंकि जीरो से बड़ा या छोटा होने पर यही फंक्शन हमारा काम आ रहा है। तो इसलिए हम इसको लिखते हैं limit h tends to zero, यह आपका one minus cos h by h का स्क्वायर, इसको भी सॉल्व करते हैं तो उसी तरह से हमारा वन बाय टू ही आता है। तो two sine square h by two by h square by four into four कर दीजिए और यह चीज़ को देखिए, इसको हम लोग एच बाई टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और साइन एच बाई टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यह इसी फॉर्मूले के आधार पर वन हो जाता है, तो टू बाय फोर आया आपका वन बाय टू आता है। तो देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट जो है इक्वल है, नहीं सॉरी माफ करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट जो है इक्वल है राइट हैंड लिमिट के। वन बाय टू यह भी निकला, वन बाय टू यह भी निकला, लेकिन यह जो है not equal to है आपका एफ जीरो के, क्योंकि एफ जीरो पर जो वैल्यू है इसका ये आपका क्या है वन है। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं therefore discontinuous Continuous at x equal to zero. इसके बाद हम लोग अगला प्रॉब्लम देखते हैं। अगला प्रॉब्लम हम लोग देखेंगे, इसमें से क्वेश्चन नंबर एट को देखेंगे। क्योंकि आप देख सकते हैं कि यह सेवन और एट लगभग दोनों सेम तरह का प्रॉब्लम है, तो एट नंबर हम लोग लिखते हैं। एट नंबर में आपका दिया गया है दिया गया है कि psi f x equal to, है ना, ये दो गो फंक्शन है, इसमें थ्री माइनस एक्स है और यह एक्स का स्क्वायर है, और इसमें दिया गया कि when x less than और equal to zero, when x greater than zero, ये कहता है is discontinuous continuous at x equal to zero, zero पर डिसकंटिन्यूअस दिखाना है। तो अगर इसको ग्राफ में देखा जाए तो यह जीरो पॉइंट तो ये होता है आपका भाई। अब क्या है कि जीरो से बड़ा, जीरो से ये आपका जीरो, तो जीरो प्लस एच इधर और इधर जो है जीरो माइनस एच हो गया। अब यहाँ पर देखते हैं कि जीरो से छोटा, जीरो और जीरो से छोटा अगर हम लेते हैं तो यहाँ पर हमारा फंक्शन थ्री माइनस एक्स की सीमा जो है इधर है, जीरो तक है। अब फिर उसके बाद जीरो के बाद, है ना, जीरो के बाद जो है यह फंक्शन हमारा एक्स स्क्वायर काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि x का वैल्यू जीरो से बड़ा है। तो सबसे पहला काम करना है क्या, हमको एफ एक्स लेना है। किसको लेना है भाई, थ्री माइनस एक्स को लेंगे, क्योंकि यह जो है x equal to zero पर डिफाइन है, यही फंक्शन डिफाइन है x equal to zero पर। Therefore f zero equal to three minus zero कर देते हैं तो आपको यह थ्री मिल जाता है। अब हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, जो कि हम लिख सकते हैं limit x tends to zero minus और यह फंक्शन एफ एक्स। इसी को दूसरे फॉर्म में हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, h tends to zero f zero minus h। अब क्या कर देना है भाई हमको जो है इसके लिए, कहने का मतलब कि लेफ्ट हैंड के लिए, लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए हमारा फंक्शन थ्री माइनस एच काम कर रहा है या थ्री माइनस एक्स डिफाइन है लेफ्ट साइड के लिए, तो इसलिए यहाँ पर limit h tends to zero और यह x के जगह पे जीरो माइनस एच रख देना है, three minus zero minus h रख देना है। तो इसको हम लोग देखते हैं h tends to zero, यह आपका थ्री प्लस एच हो जाता है और यह डायरेक्ट जो है डिटर्मिनेट फॉर्म में है। जब यह डिटर्मिनेट फॉर्म में है तो इसका वैल्यू आपको मिल जाता है थ्री मिल जाता है।
अब इसके बाद हम लोग चलते हैं राइट हैंड लिमिट के लिए। तो limit x tends to zero का प्लस लिखेंगे, यहाँ एफ एक्स लिखेंगे, उसके बाद इसमें limit h tends to zero लिखिए, एफ जीरो प्लस एच कर दीजिए। Limit h tends to zero लिखने के बाद जीरो प्लस एच आपको रखना है अब एक्स स्क्वायर के जगह पर, एक्स स्क्वायर के जगह पे हमको जीरो प्लस एच रखना है, है ना। तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो प्लस एच का होल स्क्वायर। अब इसमें एच टेंस टू आपका क्या है, जीरो है और यह डिटर्मिनेट फॉर्म में है, तो डायरेक्ट जीरो रख देंगे एच का वैल्यू, तो जीरो प्लस जीरो का स्क्वायर इक्वल टू जीरो हो जाता है। अब यहाँ क्या देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट जो है राइट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है, तो इस यहीं पर हम लोग कह सकते हैं देयरफॉर, है ना, ये जो given function f x is discontinuous discontinuous at x equal to zero, इस तरह से हम लोग इसको बना सकते हैं। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को हमको दिखाना है कि कंटिन्यूअस है at x equal to two. तो अब यदि हम ये ग्राफ पेपर पे चले जाएं और ये वन का पोजीशन है, ये टू का पोजीशन है, यह थ्री का पोजीशन है, यह फोर का पोजीशन है, यह जीरो का पोजीशन है, इस तरह से ग्राफ पेपर पर हम एक्स एक्सिस में वन टू थ्री पॉइंट ले सकते हैं, इसके डोमेन को ले सकते हैं। अब यहाँ ध्यान से देखिए कि वन से लेकर वन को लेकर, है ना, और टू से कम, तो टू को छोड़कर इधर के एरिया में जो है आपका ये फंक्शन कवर किए हुए हैं, x minus one जो है अपना आधिपत्य जमाए हुए हैं, अपने ग्राफ को ड्रॉ करवाए हुए हैं। इसके बाद टू से लेकर टू से बड़ा या बराबर, यानी कि टू को लेकर टू को लेने के बाद जो है इधर थ्री फोर फाइव, थ्री से लेस देन और इक्वल टू, कहने का मतलब कि ये यहीं पर रखिए, इसको काट देते हैं, थ्री को लेकर और थ्री से नीचे, इस बीच में जो है हमारा function two x minus three है, ठीक ना। तो अब टू से right side two plus h और टू के left side two minus h, यही ना हम लोग क्या कहते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट में इसको, राइट हैंड लिमिट में टू प्लस एच लेते हैं और एग्जैक्ट वैल्यू हम टू पर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को continuity चेक करना है टू पर, तो सबसे पहले एफ एक्स का कौन सा फंक्शन लिया जाए जिस पर टू आपका टू पर यह डिफाइन है। तो यह जो है आपका, ये जो फंक्शन है आपका टू एक्स माइनस थ्री, यह डिफाइंड है आपका, है ना, at x equal to two पर। तो इसीलिए एफ टू का जो वैल्यू निकालेंगे तो two into two minus three equal to one निकल जाएगा। इसके बाद हमको क्या करना है भाई, लेफ्ट हैंड लिमिट लेना है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट में limit x tends to
टू माइनस एफ एक्स को निकालना है आपको, जिसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, h tends to zero f two minus h लिख सकते हैं। Limit h tends to zero two minus h, कहने का मतलब कि यह टू से आपका लेफ्ट साइड में देखिए x minus one function जो है, x minus one function जो है इस रेंज को डिफाइन करता है वन से लेकर टू तक, वन से लेकर टू तक जो है x minus one जो है डिफाइन करता है। तो यहाँ पर हम x के जगह पे टू माइनस एच रखते हैं और फिर माइनस वन कर देते हैं, और चूंकि यह डिटर्मिनेट फॉर्म में है तो two minus one equal to one ही आपका हो जाता है। इसके बाद आर एच एस में देखिए, आर एच एल में देखते हैं, इसको हम लोग limit h tends to zero f two plus h लिख सकते हैं, और इसके लिए कौन फंक्शन काम कर रहा है भाई, टू एक्स माइनस थ्री काम कर रहा है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं limit h tends to zero और इसके बाद यह आपका two two plus h minus three. अब चूंकि यह डिटर्मिनेट है, h का वैल्यू डायरेक्ट यहाँ रख दीजिए तो four minus three equal to one आता है। तो हम देख रहे हैं कि left hand limit equal to right hand limit equal to f a के बराबर है, यानी कि एफ टू के बराबर है। It means f two minus h जो है एफ टू प्लस एच जो है और यह एफ टू के बराबर है, तो इसीलिए हम इसको क्या कह सकते हैं, continuous function, continuous at x equal to two कह सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसे समझ रहे होंगे। इसके बाद इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यह देखिए आपका इस तरह से दिया गया है, है ना, cos x minus cos x है, cos x when x greater than equal to zero और x less than और इक्वल टू जीरो पर यह फंक्शन माइनस cos x है। तो सबसे पहला काम कीजिए कि नम कोऑर्डिनेट एक्सिस में जाइए, x axis पर इस तरह से हम लोग देख रहे हैं, यहाँ जीरो होता है, यहाँ माइनस वन माइनस टू और यह माइनस थ्री होता है। अब देखिए कि यह जो है x greater than और इक्वल टू जीरो अगर हो, x का वैल्यू जीरो और जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा, तो इस रेंज में आपका कौन सा फंक्शन काम कर रहा है भाई, ये आपका cos x function यहाँ पर इस रेंज में cos x function का ग्राफ ड्रॉ किया गया है। अब x equal to less than zero, यानी कि इसको जीरो को छोड़कर इससे छोटा जो भी वैल्यू हम लोग इधर जाते हैं तो इधर जो है आपका कौन सा फंक्शन मिलता है, माइनस cos x मिलता है।
अब हमको डिसकंटिन्यूटी चेक करना है जीरो पर, तो हम जान रहे हैं कि जीरो पर तो इसका वैल्यू निकालेंगे, यानी कि एफ जीरो निकालेंगे। अब फिर जीरो से बड़ा जीरो प्लस एच, तो जीरो प्लस एच के कंडीशन में ये फंक्शन हो जाएगा और जीरो माइनस एच के कंडीशन में ये फंक्शन हमको लेना पड़ेगा। यानी कि जब हम एफ जीरो निकालें तो जीरो निकालने के कंडीशन में cos zero degree equal to one हो जाएगा आपका, है ना, इसके सॉल्यूशन में, क्योंकि यहाँ पर यही फंक्शन cos x के कारण ही जीरो पर इसका वैल्यू हमको प्राप्त होता है। देखिए बात को समझने की कोशिश करेंगे। अब यदि हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट निकालें, है ना, तो हम इसको देखिए लिखते तो हैं लिमिट x tends to, है ना, जीरो पे निकाल रहे हैं तो जीरो माइनस लिखेंगे और ये फंक्शन एफ एक्स लिख देंगे। इसी को हमने बताया कि और किस तरह से लिखते हैं, limit h tends to zero f zero minus h लिखते हैं और यह limit h tends to zero, अब जीरो माइनस एच इस रेंज में हमारा ये फंक्शन काम कर रहा है तो minus cos zero minus h लिखते हैं। तो जीरो माइनस एच लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, इस कॉस को हमारा माइनस कॉस एच ही हो जाता है, क्योंकि cos minus theta equal to cos theta ही होता है। तो यहाँ माइनस एच आया जिसके चलते कॉस एच ही हो जाएगा। अब एच का वैल्यू आप जैसे यहाँ जीरो रखेंगे तो आपको मिलता है माइनस वन। अब यहाँ पर राइट हैंड लिमिट लेते हैं, limit x tends to zero plus, यानी कि एफ एक्स का वैल्यू जीरो प्लस पे जीरो से थोड़ा बढ़ के निकालना है, तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, limit h tends to zero f zero plus h लिख सकते हैं। तो इस स्थिति में जो है जीरो प्लस एच के कंडीशन में हमारा फंक्शन कॉस एक्स काम कर रहा है, तो यहाँ पर हम लोग कॉस जीरो प्लस एच लिख देते हैं, तो कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू वन निकलता है। तो यहाँ तो स्पष्ट दिख रहा है कि लेफ्ट हैंड लिमिट जो है राइट हैंड लिमिट के बराबर नहीं है। देयरफॉर एफ एक्स, यह जो जो एफ एक्स है क्या लिखेंगे, is discontinuous continuous at x equal to zero. अब यहाँ पर सोचिए कि अगर कोई दूसरा पॉइंट रहता, जैसे ये जीरो दिया गया है, अगर हमको कहता है कि वन पर आप continuity चेक कीजिए, तो वन पर देखिए वन के पहले, वन के पीछे, वन के आगे और वन पर, तीनों केस में कॉस एक्स ही आपका वैल्यू, कॉस एक्स ही दे रहा है वैल्यू को। क्लियर है, चूंकि इधर के रेंज में आपका कौन सा फंक्शन ड्रॉ किया गया है, कॉस एक्स वाला फंक्शन ड्रॉ किया गया है। तो जब आप वन पर चेक करेंगे तो आपको यह कंटिन्यूअस मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे वैसे भी देख रहे हैं भाई कंटिन्यूअस है यहाँ पे।
इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। ट्वेल्व में यह आपका एफ एक्स इक्वल टू दिया गया है x minus ए का mod by x minus a, कब, जब कि आपका x not equal to a है, और यही वैल्यू वन हो जाता है जब कि आपका x का वैल्यू क्या है, a के बराबर है। और कह रहा है कि is discontinuous continuous at x equal to a, a पर जो है यह आपका डिसकंटिन्यूअस है। तो इसको आप दो तरीके से बना सकते हैं। कितने तरीके से? दो तरीके से बना सकते हैं। एक तो आप डायरेक्ट इसके वैल्यू को लेके बाद में जो है मॉड से रिलेटेड जो प्रॉपर्टी है उसको अप्लाई कर देना है। जैसे मॉड से रिलेटेड प्रॉपर्टी आप लोग जानते होंगे कि अगर निगेटिव साइन रहे तो भी वह पॉजिटिव में ही आता है, अगर मॉड के अंदर थ्री रहे तो यह भी आपका पॉजिटिव में ही आता है, यह भी आपका पॉजिटिव में ही आता है। तो अब यहाँ पर सबसे पहला काम करना है कि यह कोऑर्डिनेट एक्सिस हमने लिया, मान लीजिए कि यह पॉइंट ए है, ए से आगे बढ़ेंगे तो ए प्लस एच हो जाएगा, ए से पीछे इसके नेबरहुड में ए माइनस एच। तो अब यहाँ पर हम सोचते हैं ए जब नहीं होता है तब ये फंक्शन होता है, यानी कि ए नहीं होने पर ये फंक्शन हमारा काम करता है एक जगह x minus a by x minus a, और यहाँ राइट साइड में x minus ए का mod by x minus a, और जब a के बराबर होता है यह वैल्यू, ये नहीं का कंडीशन, ये नहीं का कंडीशन, और ये आपका बराबर का कंडीशन, यानी कि a बराबर x बराबर a हो, x बराबर नहीं हो, ये a के बराबर नहीं हो और x बराबर भी a के बराबर, x भी a के बराबर नहीं हो, यानी a से ज़्यादा बड़ा हो, तो उस कंडीशन में हमारा ये फंक्शन ये फंक्शन। तो सबसे पहला काम हम लोग डिसाइड कर लेते हैं फंक्शन को, किस में किस फंक्शन को हमको लेना है लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए और किस फंक्शन को हम लोग को लेना है राइट हैंड लिमिट के लिए। तो इसके लिए हम सबसे पहले a निकालेंगे। तो a पर तो स्पष्ट है कि इसका वैल्यू जो है आपका वन दिया गया है। अब यदि हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट लेते हैं तो हमको लिखना है फाइनली ऐसे ही limit h tends to zero f zero, माफ करेंगे ए ए माइनस एच। तो चलिए ए माइनस एच जो है हम लोग रख देते हैं limit h tends to zero, x के जगह पर ए माइनस एच, अब फिर माइनस ए बाय एक्स के जगह पर a minus h minus a रख दिए। तो इससे हमको क्या मिला, limit h tends to zero, a a आपका कैंसिल हो गया, माइनस एच मॉड में मिला और माइनस एच ये इस तरह से मिलता है। अगर यह वैल्यू आपका मॉड में है तो यह तो आपका प्लस हो जाएगा, पॉजिटिव में आ जाएगा, अब बाय माइनस एच, जिसके चलते यह limit h tends to zero minus one मिलता है। अब चूंकि h से ये इंडिपेंडेंट है, h कहीं भी हम रख ही नहीं सकेंगे जीरो मान, तो इसका वैल्यू जो है माइनस वन आ जाए।
अब आर एच एस को हम लोग देखें तो यहाँ पर limit h tends to zero करेंगे तो एफ जीरो प्लस एच आएगा, जिसको हम लोग लिख सकते हैं limit h tends to zero a plus h minus a का mod a plus h minus a लिख सकते हैं। अब ए ए यहाँ कैंसिल, ए ए यहाँ कैंसिल, तो इसमें देखते हैं कि मॉड एच बाय एच आता है, limit h tends to zero, तो इसका जब वैल्यू निकालेंगे limit h tends to zero, यह वन बच जाएगा आपका, चूँकि यह भी वैल्यू h positive में और नीचे भी पॉजिटिव में है, दोनों कट जाएगा आपका। जैसे कि यहाँ कट गया तो माइनस वन मिला, उसी तरह से ये कट के वन देगा तो इसका वैल्यू आता है वन और इसका वैल्यू माइनस वन। तो देख सकते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट जो है, left hand limit not equal to right hand limit, therefore function f x is क्या लिखेंगे, discontinuous continuous at x equal to a, a पर जो है आपका यह डिसकंटिन्यूअस हो जाता है। इसके बाद हम लोग आगे का प्रॉब्लम देखते हैं। यह क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बना लेंगे, चूँकि देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन में जो है आपका सिर्फ वन बाई टू है, x minus mod of x है और इसमें जो है x not equal to zero है ना, और यहाँ वैल्यू टू है when x equal to zero, और इसको भी डिसकंटिन्यूअस दिखाना है आपको। तो इसे जो है आप लोग खुद प्रयास करें, है ना, खुद प्रयास करें सॉल्व करने का। अब इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आप देखिए कि जैसे हम लोग यहाँ पर निकालते हैं, इसको भी हम लोग को डिसकंटिन्यूअस प्रूव करना है। Disconti continuous at x equal to zero, तो एफ जीरो निकालते हैं तो यह वैल्यू आपका जीरो निकल जाता है। अब यहाँ पर जब यह x जो है जीरो के बराबर नहीं हो, यानी कि जीरो प्लस एच हो या जीरो माइनस एच हो, तो दोनों ही स्थिति में हमारा यही फंक्शन काम करता है। दोनों स्थिति में इसी फंक्शन, दोनों कंडीशन जो है इसी फंक्शन पर डिफाइंड है। इसलिए हम लोग यहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट यानी कि limit h tends to zero रखते हैं, तो एफ जीरो माइनस एच करेंगे और यहाँ पर आपका हो जाएगा limit h tends to zero sine one by zero minus h. तो इसको आप लिखेंगे limit limit h tends to zero sine minus one by h लिखेंगे। अब देखिए अगर साइन वन बाय जीरो लिखते हैं तो यह आपका not exist, यह एग्जिस्ट ही नहीं करता है। क्यों भाई, क्यों नहीं एग्जिस्ट करता है? तो वन बाय जीरो का जो वैल्यू होता है यह इन्फिनिटी होता है।
और इन्फिनिटी जब हो गया यह वैल्यू तो संभव ही नहीं एग्जिस्ट करना, कोई तो मान होना चाहिए ना, तभी ना हम इसका वैल्यू निकाल सकते हैं। तो जब यह वैल्यू इन्फिनिटी है तो इस स्थिति में यह एग्जिस्ट नहीं करता है। उसी तरह से आर एच एल के साथ भी यही कंडीशन है भाई, एफ जीरो प्लस एच लेते हैं और limit h tends to zero sine one by h आता है, यह भी आपका does not does not exist, यह भी एग्जिस्ट नहीं करता है। Therefore f x is discontinuous continuous at x equal to zero लिख सकते हैं। इतना ही लिख देंगे तो सफिशिएंट हो जाएगा आपका। ओके, इसके बाद हम लोग और भी एक दो क्वेश्चन देखते हैं। तो इसके बाद यह क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और यह आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और इधर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखा जाए तो यह चारों आपका एक ही तरह का प्रॉब्लम है। अगर किसी एक को आप बना लेते हैं तो उसकी सहायता से आप इस चारों प्रॉब्लम को आसानी से बना सकते हैं। इसके बाद जितने भी प्रॉब्लम है आपका seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, उसके बाद ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स, इसमें क्या है कि कंटिन्यूअस होने का कंडीशन दिया गया है। उस स्थिति में अननोन वैल्यू आपको निकालना है, जिसको हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो फिलहाल हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बना रहे हैं। इस फिफ्टीन के मदद से आप लोग निश्चित रूप से question number sixteen, question number twenty three और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को बना लेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को। तो यह क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में जो आपका दिया गया है एफ एक्स इक्वल टू, तो इसमें हमको discontinuous at x equal to two दिखाना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग सोचे कि यह जो नंबर लाइन पर टू है, टू एक्स इक्वल टू अगर x का वैल्यू टू होता है तो इस पर हमारा वैल्यू प्राप्त होता है, हमको एफ एक्स का जो वैल्यू प्राप्त होता है वो टू होता है। लेकिन टू से टू प्लस एच कर दे तो इस केस में हमारा फंक्शन जो है टू प्लस एच, कहने का मतलब टू से बड़ा, तो टू से बड़ा का कंडीशन यही है आपका, देख रहे हैं टू से ग्रेटर देन का कंडीशन ये है। इसीलिए इस एरिया में आपका एक्स स्क्वायर फंक्शन इसको डिफाइन करता है टू के बाद के ग्राफ को, और उसके बाद टू के पहले के ग्राफ को x less than to कहने का मतलब टू एक्स जो फंक्शन है ये डिफाइन करता है टू से नीचे वाले
ग्राफ को। तो अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले एफ टू अगर निकालें तो इसका वैल्यू टू ही आता है। और लेफ्ट हैंड लिमिट लें, यानी कि limit h tends to zero f two minus h लिखते हैं, और इस स्थिति में limit h tends to zero तो टू माइनस एच के लिए यहाँ फंक्शन टू एक्स है आपका, तो इसीलिए टू इंटू एक्स के जगह पर टू माइनस एच रख देते हैं। और चूँकि यह डिटर्मिनेट फॉर्म में है, और जैसे इसमें आप h का वैल्यू जीरो रखते हैं तो ये आपको फोर मिल जाता है। इसके बाद राइट हैंड लिमिट के लिए limit h tends to zero और यह एफ टू प्लस एच करेंगे, और यह limit h tends to zero, यह आपका इधर एक्स स्क्वायर डिफाइन है टू प्लस एच के लिए, तो इसलिए हम यहाँ टू प्लस एच का होल स्क्वायर कर देते हैं। और चूंकि यह डिटर्मिनेट फॉर्म है, टू प्लस जीरो का whole square equal to four हो जाता है। अब देखिए लेफ्ट हैंड लिमिट जो है राइट हैंड लिमिट के तो बराबर है, लेकिन यह जो है एफ टू के बराबर नहीं है। It means limit x tends to zero, माफ करेंगे टू का minus f x equal to limit x tends to two plus f x तो बराबर है, लेकिन यह एफ टू के बराबर नहीं है। Therefore f x is discontinuous, discontinuous at x equal to two, है ना। इस तरह से हम लोग इसको बना सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ, है ना। और हम लोग अगले वीडियो के माध्यम से ये जो छूटे हुए प्रॉब्लम है आपका, यहाँ से देख सकते हैं question number seventeen, eighteen, nineteen, twenty, फिर ट्वेंटी वन और उसके बाद twenty two, twenty five, twenty six, ये सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। तो वीडियो को विराम देते हैं। जय हिंद।